हेलो दोस्तों, welcome again to Shiksha Yantra. अब हम टॉपिक्स को शुरुआत करेंगे, सीरीज को शुरुआत करेंगे respiration. अब हम पढ़ेंगे respiration यानी श्वसन के बारे में। तो बेटा यहाँ पर कुछ, यहाँ पर दो लोगों के बीच में बात हो रही है, तो अब यहाँ दो लोगों के बीचों, बीचों में जो बातें हो रही है उन बातों के माध्यम से हम समझते हैं कि respiration की कॉम्प्लिकेसी के बारे में और इसको अच्छे से आप देखेंगे। यहाँ क्वेश्चन सबसे पहले पूछा गया respiration क्या होता है। तो respiration पूछने के बाद में यहां से रिवर्ट में आंसर क्या आता है, respiration एक प्रोसेस होता है जो हम जनरली सभी के दिमाग में आता है कि respiration एक प्रोसेस होता है जिसके अंदर में ऑक्सीजन को लिया जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड को दिया जाता है। हम जनरली respiration इसी को बोलते हैं। क्या ऑक्सीजन ले लिया, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ दिया, ये respiration. क्या ये वास्तव में सही है, वो देखते हैं। आंसर क्या मिलता है आप देखेंगे, हम लोगों ने ऑक्सीजन को लिया, लंग्स में गया, लंग्स में जाने के बाद CO2 बना, CO2 बाहर आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आ गया। क्या इसी को respiration बोलते हैं? आंसर देखेंगे क्या आएगा, no, this is not respiration, this is called as breathing. इसको हम ब्रीथिंग बोलते हैं, respiration नहीं बोलते। क्या फिर हम ये अभी तक ये झूठ क्यों पढ़ते हुए आ रहे थे, झूठ क्यों बोलते हुए आ रहे थे? ये एक छोटा सा पार्ट है respiration का। अब देखेंगे आगे इसको, तो ब्रीथिंग क्या है? Breathing is a part of respiration, it involves only exchange of gases. Breathing जो है, श्वसन जो है, ये सिर्फ और सिर्फ वो वाला हिस्सा है जिसमें गैसों का विनिमय होता है। विनिमय का मतलब आदान प्रदान होता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस जो होता है उस पार्ट को हम सिर्फ क्या बोलते थे, ब्रीथिंग बोलते थे। ऑक्सीजन का अंदर आना, CO2 को बाहर जाना, ऑक्सीजन का अंदर आना, CO2 को बाहर जाना, ये सिर्फ ब्रीथिंग कहलाता है। यानी आगे भी कुछ ना कुछ प्रोसेस होता होगा जो कंप्लीट respiration बनाता है। अब वो प्रोसेस क्या है, वो कैसे होता है, इन सब चीजों के बारे में पढ़ते हैं। आप देखेंगे तो आपको अब क्या मिलेगा, देन व्हाट इज respiration, वही क्वेश्चन आ गया। असल में respiration किसे कहते हैं, अब देखेंगे यहां पर आपने देखा हम लोगों ने क्या किया, oxygen enters the lungs through breathing. Oxygen enter करता है लंग्स में, फेफड़ों में, फुफ्फुस में, किसके द्वारा, ब्रीथिंग के द्वारा। O2 अंदर गया और O2 अंदर जाने के बाद लंग्स में आ गया, या लंग्स में आ गया O2, और O2 के आने के बाद में फिर क्या होता है, from the lungs oxygen enter into the blood. अब यहां से ये जो लंग्स है, यहां से ऑक्सीजन एंटर करेगा, कहां एंटर करेगा, ब्लड में एंटर करेगा। जिस तरह से डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर जो सिंपल फूड मटेरियल था जो इंटेस्टाइन में बना था वो कहां गया था, विली के माध्यम से ब्लड में गया था।
उसी तरह से ऑक्सीजन जब मानव शरीर के अंदर ब्लड के अंदर एंटर करता है तो कहां से करता है? लंग्स। लंग्स के पास वो साइट होती है जहां से ऑक्सीजन ब्लड में एंटर करता है, और ब्लड के अंदर का कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स में आता है। यानी एक्सचेंज ऑफ गैसेस लंग्स में होता है। एक्सचेंज ऑफ गैसेस जो होता है ब्लड का वो कहां पर होता है? लंग्स में होता है। यानी लंग्स एक ऐसी जगह है जहां ब्लड के अंदर ऑक्सीजन को क्या किया जाता है? लोड किया जाता है, और CO2 क्या किया जाता है? अनलोड किया जाता है। फिर लंग्स क्या करता है? CO2 को बाहर कर देता है और O2 को अंदर करता है। ये साइट है। अब देखेंगे ब्लड, अब यहां पर क्या हुआ? ऑक्सीजन का अंदर एंटर होना। ऑक्सीजन क्या कर रहा है? अंदर एंटर हो रहा है। फिर ये ब्लड में ऑक्सीजन एंटर होने के बाद में ट्रैवल करता है पूरी बॉडी में, ट्रांसपोर्ट करता है पूरी बॉडी में। तो ब्रीथिंग के अंदर में अभी तक आपको समझ में आया। फिर उसके बाद क्या होता है, ये जो ब्लड है, ये जो ऑक्सीजन है, ब्लड के द्वारा ईच एंड एवरी सेल पे पहुंचता है। और सेल में भी कहां? माइटोकॉन्ड्रिया में। कहां पहुंचा? माइटोकॉन्ड्रिया में। ऑक्सीजन आया, लंग्स में आया, लंग्स से ब्लड में क्या हुआ? लोड हुआ। ब्लड में लोड होने के बाद में कहा गया? बॉडी में ईच एंड एवरी सेल के पास गया, और वहां पर सेल के अंदर एक ऑर्गेनल होता है माइटोकॉन्ड्रिया, जिसको हम power house of the cell बोलते हैं। हम नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हैं। वो इस माइटोकॉन्ड्रिया के पास जाकर क्या होगा? डिलीवर होगा सेल के अंदर भी। सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया पे पहुंच गया। Inside the cell oxygen enters the mitochondria, और यहां पर क्या करेगा? माइटोकॉन्ड्रिया के पास में क्या करेगा वो? अब यहां पर इस तरह से आप देखेंगे सेल के अंदर यहां ऑक्सीजन पहुंच चुका है। अब उसके बाद में in the mitochondrion food is broken down with the help of oxygen to release energy in the form of ATP. इस माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में जो ग्लूकोज हमने पहले से पहुंचाया हुआ था, जो इंटेस्टाइन के माध्यम से यहां पहुंचा था, इंटेस्टाइन ने ब्लड को दिया, ब्लड ने सेल को दिया, यहां पर ऑक्सीजन भी पहुंच चुका है। अब दोनों चीजें यहां माइटोकॉन्ड्रिया में आ चुकी है। अब क्या होने वाला है, यहां पर इसको ब्रेक डाउन किया जाएगा। ग्लूकोज क्या करेगा? ब्रेक डाउन करेगा, ऊर्जा बनाएगा, एनर्जी बनाएगा, एटीपी और H2 और CO2 बनाएगा। क्या क्या बना वो फिर से देख लो। ग्लूकोज और ऑक्सीजन मिलने के बाद क्या बनाते हैं? एटीपी बनाते हैं, और एटीपी के साथ H2 और CO2 बनाते हैं। उसके बाद carbon dioxide, water vapour are given as out as product, वो प्रोडक्ट के रूप में बनते हैं। इसका एक जनरल एग्जांपल आपके पास में है, जब आप कभी भी क्या करते हैं, रनिंग करते हैं, तो रनिंग करते समय हमें एनर्जी चाहिए होती है। तो एनर्जी के टाइम पर हम लोग देखते हैं हम तेजी से सांस लेते हैं। सांस लेने से क्या होता है कि जल्दी से ऑक्सीजन बॉडी के अंदर जाता है, स्टोर फूड या ग्लूकोज पहले से अवेलेबल होता है, ये दोनों रिएक्शन करते हैं, एनर्जी बनती है। उस एनर्जी से क्या होता है, हम रनिंग में यूज करते हैं, उस ऊर्जा को हमने रनिंग में या अदर एक्टिविटीज में यूज किया और बाय प्रोडक्ट जो CO2 बनाता है उसको बाहर निकाल दिया। वेपर्स को हम लोगों ने स्वेटिंग के द्वारा अदर फॉर्म्स में क्या कर दिया, बाहर कर दिया।
तो respiration यहां भी हुआ, सेल के अंदर भी हुआ, ठीक है ना। आपको फिनोमेना समझ में आया। They are given out through breathing, आ गया ना, वो बाहर कर देते हैं CO2 को ब्रीथिंग के थ्रू आउट बाहर हो जाता है सेल, और सेल के द्वारा ब्लड में, ब्लड के द्वारा लंग्स में, और लंग्स के द्वारा बाहर। अब फिर से देखें, फिर से प्रोसेस को देखें। H2O CO2 mitochondria से सेल, सेल के द्वारा ब्लड में, ब्लड के द्वारा लंग्स में, लंग्स के द्वारा नोज वाया पूरा ट्रैक जो है वापस का। देखेंगे आप, ये सेल में आए, सेल से ब्लड में, लंग्स में, फिर वाया नेसल कैविटी बाहर हो गए। ये फिनोमिना रहता है। अब आपको यहां से कंक्लूजन क्या मिलता है, depending upon the presence of presence और एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, हम लोग कुछ respiration क्या होता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, कुछ अनुपस्थिति में। जैसे कि यहां वाला जो मैंने भी आपको बताया था, ये किसमें हुआ था, उपस्थिति में हुआ था। कुछ अनुपस्थिति में होता है। तो respiration को कैटेगराइज किया गया दो तरीकों में, दो ग्रुप में बांटा गया, एक एयरोबिक और एक अनएरोबिक, एक वायवीय श्वसन और एक अवायवीय श्वसन। In the presence of oxygen, in the absence of oxygen, अवायवीय श्वसन, एरोबिक और अनएरोबिक। ये वायवीय हो गया और ये अवायवीय हो गया। जिसमें वायवीय बोलते हैं वहां पर ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, जहां अवायवीय बोलते हैं वहां ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं होता। आगे देखेंगे इनके बारे में, aero in the presence of air और anaero in the absence of air. अब आगे आते हैं इनके बारे में, अब फेजेस ऑफ respiration, यानी जो respiration होता है उसके फेज के बारे में पढ़ते हैं। फेज क्या होते हैं, पहला फेज समझ में आया, ऑक्सीजन का अंदर आना, दूसरे फेज में रिएक्शन होना, फिर ऑक्सीजन का बाहर चला जाना, वो कार्बन डाइऑक्साइड का बाहर चला जाना, वो देखेंगे आप। We saw breathing is a part of respiration which involves only exchange of gases. Breathing में क्या होता है, गैसेस का एक्सचेंज होता है। आगे आपने देखा actual respiration involve release of energy inside the cell. Actual respiration कहां हो रहा है, सेल के अंदर हो रहा है, जहां पे एनर्जी निकल रही है, ठीक है ना, जब CO2 बनना है, जब वाटर वेपर बन रहे हैं, हम उस respiration को क्या बोलते हैं, Cellular Respiration, यानी कोशिकीय श्वसन बोल दिया करते हैं। Cellular Respiration यानी कोशिकीय श्वसन बोल दिया करते हैं। अब आगे देखेंगे, therefore we can say that, इसीलिए हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि respiration के बारे में, respiration जो होता है उसके अंदर में दो फेज हो गए, एक फेज जिसमें ब्रीथिंग होती है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है, ठीक है ना, और दूसरा Cellular Respiration जो अंदर, जहां पर इसको एक्सटर्नल respiration बोल देते हैं ब्रीथिंग को, और Cellular Respiration को इंटरनल respiration बोल दिया करते हैं। बेटा वीडियो को बार बार देखो, अच्छे से समझो, कीप लर्निंग, कीप प्रैक्टिसिंग, जरूरतमंद लोगों तक पहुंचाते रहो। मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और ज़्यादा बनाने की कोशिश करता रहूंगा। आपको अगर कोई डाउट आता है, कोई क्वेरी रेज होती है, तो आप हमें जरूर डिलीवर करें, हम कोशिश करेंगे आपके डाउट्स और क्वेरीज को रिजॉल्व करें।